दिनेश के वोरा न्यूमरोलॉजिकल एनालिसिस में आपका स्वागत है। भारत क्या अपने एक्सपोर्ट्स को पिकअप कर पाएगा? भारत के एक्सपोर्ट्स पिछले छह सात सालों से स्टेगनेंट हैं। बीजेपी की सरकार जब से आई है, दो नंबर, कोरोना काल में चार नंबर, कहीं ना कहीं इस क्षेत्र में जितनी मार भारत ने खाई है दुनिया में शायद किसी देश ने नहीं खाई। 2014 में जब मनमोहन सिंह की सरकार गई तो उस टाइम भारत का जो एक्सपोर्ट था करीब करीब 315 बिलियन डॉलर का था। 2019 में भी इंडिया का एक्सपोर्ट 315 बिलियन डॉलर का था, बीच में तो और कम हो गया था और इस साल कम होके 250 पौने 300 बिलियन डॉलर पे आ गया है। नवंबर के महीने में तो नॉर्मली जो 25-26 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट होता है उससे कम होके 23 बिलियन डॉलर के ऊपर आ गया। दरअसल सरकार जितनी स्कीमें बनाती है, एक्सपर्ट ग्रुप्स बनाती है, एडवाइजरी कमेटी बनाती है, ये कमीशन बनाती है, वो ग्रुप बनाती है, किसी का आज तक कोई फायदा नहीं हुआ। सरकार को दरअसल समझ ही नहीं आता कि करना क्या है। कभी वो ए स्कीम बनाती है, कभी वो बी स्कीम बनाती है, कभी वो सी स्कीम बनाती है, सारी स्कीमें फेल हो जाती हैं। सरकार को नहीं समझ आता है। दरअसल सुब्रमण्यम स्वामी सही कहते हैं, इस सरकार के अंदर इकोनॉमी की किसी को समझ ही नहीं है। अब क्या ये आने वाले दिनों में ये एक्सपोर्ट बढ़ सकते हैं? फिलहाल कोई आसार नहीं है। ये साल भी चला गया, ये साल तो हमारा 2014 के साल से भी नीचे चला गया। दरअसल 2019 ही 2014 के बराबर रो पीट के आया था, तो हमने क्या तरक्की की? 0%। इतने टाइम में वियतनाम ने तरक्की कितनी की? 100% से ज़्यादा। बांग्लादेश ने कितनी तरक्की की? 70% से ज़्यादा। हम कहाँ पे हैं? 0% पे। इस साल और डाउन हो गए, तो 7 साल के बाद हम 2014 के मुकाबले भी डाउन हो गए। ये आज का भारत है, भारतीय जनता पार्टी का नया भारत। फैसला आपका है, आप खुद ही सोचिए क्या आने वाले दिनों में निर्यात बढ़ेगा? तो मेरा उत्तर है ना। धन्यवाद, आपका फीडबैक दीजिएगा।